नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, कक्षा नौ के अंग्रेजी विषय का पहला चैप्टर है बीहाइव बुक का, और चैप्टर का नाम है the fun they had. The fun they had. और आप इसके एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है, यानी multiple choice question A B C D वाले, जिनको आप हल करने वाले हैं। तो लगभग 10-12 मिनट की आपकी ये क्लास है, जिसमें मैं आपको 30 प्रश्न बताऊंगा इस पार्ट से महत्वपूर्ण। हो सकता है ये सेकंड टेस्ट के अंदर आ जाए, क्योंकि पहले टेस्ट में भी आपके एमसीक्यू टाइप 20 क्वेश्चन आए थे जो एक ही पार्ट से थे, तो ये व्याकरण के भी थे। तो आप इसे हल कर सकते हैं और अपने इनको हल करना शुरू करते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा घंटे का निशान भी दबा दीजिए। तो शुरू करते हैं अपने पहला प्रश्न। Tommy walked away with the Rexton book beneath his arm, torn, dusty, imaginary या डी, बोथ बी और सी। तो कौन सा उत्तर है आपका? बी। और ये देखो नीचे दिया भी गया है आंसर बी, डस्टी। तो वो बुक क्या थी? डस्टी थी, यानी रेत से भरी हुई पुस्तक थी। प्रश्न नंबर दो की बात करते हैं। प्रश्न नंबर दो देखिए क्या आपका, according to Margie in an older time the schools were big, बड़े थे, ब्राउन भूरे, फनी मजाकिया, स्टूपिड। तो यहाँ पर फनी सी उत्तर है। क्या है? सी उत्तर है। तो ये रहा सी फनी। प्रश्न नंबर तीन देखो। प्रश्न नंबर तीन, whose father knew as much as a teacher, किसके पिताजी एज ए टीचर के रूप में जाने जाते? टॉमी के, मार्गी के, ब्लेयर के या एवलिन के? तो वो थे आपके टॉमी के। तो ए उत्तर है आपका। प्रश्न नंबर चार की तरफ देखिए, how many subjects are mentioned in the chapter, इस चैप्टर के अंदर कितने, यानी how many subjects are mentioned in this chapter, इस चैप्टर में कितने विषयों का वर्णन किया गया है? दो, तीन, चार, एक। तो देखते हैं क्या उत्तर है आपका, तीन उत्तर है। तो तीन पर कितने? चार, यानी सी। एक मिनट, बी उत्तर है आपका। क्या उत्तर है? बी उत्तर है। और तीन विषय हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच क्या कहा गया है? वो why would anyone write about school, who said this, कि वाई क्यों would anyone write about school, कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखता है? तो who said this, ये किसने कहा? Tommy, Margie, Mrs Jones, Blair. तो ये किसने कहा था? बी मार्गी ने कहा था।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, Margie was disappointed because they took away the mechanical teacher, they did not take away the mechanical teacher, asked Margie to leave the house, asked Tommy to go to the study. तो आपका ऑप्शन नंबर बी है। ऑप्शन नंबर बी क्या है? They did not take away the mechanical teacher. आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सात की तरफ। प्रश्न नंबर सात क्या है? Margie had to write out her homework in Russian, in punch code, in English, none of the above. यानी मार्गी अपना होमवर्क किस में लिख रही थी? इन पंच कोड। तो ये आपका बी उत्तर है। उत्तर क्या है आपका? बी है, इन पंच कोड। प्रश्न नंबर आठ, after fixing the mechanical teacher the big screen displayed Margie's face, all the lessons and question asked, a real book, none of the above. तो आपका उत्तर ये है कि after fixing the mechanical teacher, जो यांत्रिक अध्यापक था उसको निश्चित करने के बाद स्क्रीन पर क्या प्रदर्शित हो रहा था? मार्गी का चेहरा हो रहा था, या जो प्रश्न जिससे प्रश्न पूछे गए, यानी चैप्टर जिससे प्रश्न पूछे गए, तो बिल्कुल वही था। तो आपका उत्तर क्या है? B, all the lessons and question asked. इसके बाद आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। प्रश्न नंबर नौ क्या है आपका? The county inspector had a wall box of, county inspector के पास जो बॉक्स था वो किसका था? Tools and chocolates, tools with dials and wires, pins था, या फिर both A and C. A and C का मतलब टूल्स एंड चॉकलेट्स और पिन्स। तो आपका उत्तर है tools with dials and wires, option number B, और नीचे दिया हुआ भी है। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दस की तरफ। Why did Margie hate school now more than ever? Because of her mother, because of, यानी क्या कहा गया, why did Margie hate school, Margie school से क्यों नफरत करती थी, क्या कारण था? अपनी माँ के कारण। दूसरा, because of her score in geography which gets worse and worse, यानी भूगोल के अंदर जो उसके अंक आ रहे थे वो बहुत ही घटिया स्तर के थे, वर्स एंड वर्स यानी बहुत ही ज़्यादा घटिया आ रहे थे। Because she never gets off, या वो छोड़ना नहीं चाहती थी। Because she dislike to sit near the mechanical teacher, या फिर वह एक यांत्रिक अध्यापक के पास बैठना नापसंद करती थी। तो इसका उत्तर यही है कि उसके भूगोल में अंक कम आ रहे थे, तो आपका उत्तर हो गया बी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है? Margie was scornful about her geography scores, knowing that the real book detailed about. अभी अपना प्रश्न कौन सा था? बारह नंबर, यानी ग्यारह नंबर प्रश्न हल कर रहे थे अपने।
तो मार्गी वाज स्कॉर्नफुल, तो इसका उत्तर आपका बी हो गया। ये बी नीचे दिया हुआ है नीली पट्टी में। Knowing that the real book detailed about school, भी पुस्तक में स्कूल के बारे में विवरण था। प्रश्न नंबर बारह की तरफ देखिए। प्रश्न नंबर बारह क्या कह रहा है? According to Tommy the real book was boring, a waste, wrong, fiction. क्या था? नीरस करने वाली या फालतू की सामग्री थी, गलत थी। तो इसमें आपका उत्तर है बी, ए वेस्ट। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तेरह। ये जो प्रश्न है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको बना के दिए गए हैं और आप इन्हें हल कर सकते हैं। आगे की परीक्षा में ये काम आ सकते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप, क्योंकि कोविड नाइन्टीन महामारी चल रही है, हो सकता है पेपर का पैटर्न ही पूरा भी बदलना पड़ सकता है गवर्नमेंट को। और ऑनलाइन होगा तो ऑनलाइन होने का तरीका यही होगा कि आपके ऑब्जेक्टिव टाइप यानी ए बी सी डी वाले प्रश्न आएंगे, तो आप हर पार्ट को बढ़िया ढंग से पढ़े जो यहाँ पर पढ़ाया गया। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। The kids in the old schooling pattern went home together. Old schooling pattern था उसमें लड़के एक साथ जाते थे कहाँ? In between classes, during afternoon breaks, during festivals, at the end of the day. यानी होम घर एक, एक साथ जाते, कब जाते थे? At the end of the day, यानी दिन के अंत में। घर तो तभी जाते थे, सुबह तो स्कूल आते थे और फिर घर जाते थे। तो आपने पाठ पढ़ा है तो आपको बिल्कुल पता होगा कि ये चैप्टर भविष्य के बारे में बता रहा है। और आगे देखो प्रश्न नंबर चौदह देखो। While instructing her homework in the proper slot, Margie was thinking about deserts, vacation in Turkey, old schools, Tommy. कि while instructing her homework in the proper slot, Margie was thinking about, किसके बारे में सोच रही थी? डेजर्ट्स के बारे में सोच रही थी, वेकेशन इन टर्की के बारे में या ओल्ड स्कूल्स? तो वो सोच रही थी ओल्ड स्कूल के बारे में। आपका सी उत्तर है। कौन सा उत्तर है? सी उत्तर है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। What did the teacher in the real book do? Teaches through computer, computer के माध्यम से पढ़ाते थे, यानी वास्तविक पुस्तक में क्या करते थे? Give lesson online, online lesson देते थे। Taught and gave question in person, व्यक्तिगत यानी पढ़ाते थे और व्यक्तिगत प्रश्न देते थे। मेल्ड देम द लेसन, तो आपका सी उत्तर है। कौन सा उत्तर है? C, taught and gave questions in a person. प्रश्न नंबर सोलह की बात करते हैं। ये लो आपका सोलह नंबर प्रश्न। Why did Margie find the old school interesting? Margie को पुराने स्कूल इंटरेस्टिंग कैसे लगे? बिकॉज ऑफ द फन, मजाकिया होने के कारण। Because of the human teachers, कि वहाँ पर मानव अध्यापक पढ़ाया करते थे। बिकॉज ऑफ मेनी फ्रेंड्स, बहुत से दोस्त थे, या ऑल सब कुछ। तो बिल्कुल आपका उत्तर डी है, ऑल है, यानी मजाकिया भी लग रहा था, फन भी लग रहा था, अध्यापक मानव थे, अब यांत्रिक है, टेक्नोलॉजी के ज़माने में यांत्रिक अध्यापक हो गए, और मेनी फ्रेंड्स यानी बहुत से दोस्त भी मिल जाते थे।
तो सोलह का उत्तर डी हो गया। अब बढ़ते हैं सत्रह नंबर प्रश्न के अंदर। सत्रह प्रश्न क्या कह रहा है? What was the difference between old school and modern schools, यानी आधुनिक स्कूलों में और पुराने स्कूलों में क्या फ़र्क है? Old school had many friends and modern school had no fellows, कि पुरानी स्कूलों में अच्छे मित्र थे लेकिन आधुनिक में नहीं है। Old school had human teachers and modern school had robots, पुरानी स्कूलों के अंदर मानव अध्यापक हुआ करते थे और नई आधुनिक स्कूलें हैं, विद्यालय हैं, उनमें रोबोट है। Old schools had playground and modern school had only computers, पुरानी स्कूलों में खेल के मैदान हुआ करते थे और आधुनिक स्कूलों के अंदर केवल कंप्यूटर है या ऑल। तो बिल्कुल आपके सारे उत्तर ए बी सी तीनों उत्तर है, तो आपका उत्तर हो गया डी। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर अठारह की तरफ, और प्रश्न नंबर अठारह क्या कह रहा है? How much time was taken to repair Tommy's teacher, Tommy के टीचर को रिपेयर करने में कितना समय लगा? फिफ्टीन डेज, ट्वेंटी फाइव डेज और ट्वेंटी डेज या वन मंथ। तो एक महीना लगा था, तो आपका उत्तर क्या हो गया? डी हो गया। पाठ का हिंदी अनुवाद भी पढ़ लेना किसी टेक्स्ट बुक, संजीव पासबुक या एक्सीलेंट के माध्यम से, तो आसानी रहेगी आपके प्रश्न समझने में। What did the county inspector do to help Margie? He reset the teachers Margie's level, he changed the module, changed the teacher, changed the syllabus. तो आपका उत्तर क्या है? A, he reset the teacher to Margie's level, यानी मार्गी के लेवल को कि ही रीसेट द टीचर, उसने टीचर को रीसेट किया जो मार्गी के स्तर को बढ़ा सकता हो। प्रश्न नंबर बीस की तरफ बढ़ते हैं। बीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? Why did Margie's mother call the county inspector? County inspector को क्यों बुलाया गया? To repair a leakage, to talk to Margie, to talk to Tommy, Tommy से बात करने के लिए, मार्गी से बात करने के लिए, लीकेज को रिपेयर करने के लिए, या फिर to check the fault in Margie's teacher in the geography section, कि मार्गी का जो टीचर था, अध्यापक था, जो जियोग्राफी सेक्शन वाला, उसकी जो मिस्टेक थी उसको चेक करवाने के लिए। तो बिल्कुल आपका उत्तर डी है, क्योंकि मार्गी के भूगोल के अंदर कम अंक आ रहे थे। आगे बढ़ते हैं बीसवें प्रश्न के बाद प्रश्न नंबर इक्कीस, और प्रश्न नंबर इक्कीस क्या कह रहा है? Who was the regular teacher who taught the lesson, कौन नियमित अध्यापक था जो पाठ पढ़ाया करता था? Human teacher, computer teacher who teaches, mechanical robot teacher who teaches Margie and Tommy. तो यहाँ पर निरंतर पाठ पढ़ाने वाले मैकेनिकल टीचर रोबोट कह सकते हैं। तो ये काफ़ी वर्षों आगे की बात बताई जा रही है, तो उसमें यही है कि यहाँ पर रोबोट अध्यापक होते हैं, विद्यालय में अध्यापक नहीं होते। तो आपका उत्तर क्या हो गया? डी हो गया। उत्तर आपका डी हो गया। प्रश्न नंबर बाईस की तरफ देखिए। Where did Tommy and Margie read various books? Tommy and Margie read various book, भिन्न भिन्न पुस्तकें पढ़ते हैं। कहाँ पढ़ते हैं? In the library, in the school, on a computer screen और नन, कहीं भी नहीं। तो ये सारे बच्चे कहाँ पर पढ़ते हैं? ऑन ए कंप्यूटर स्क्रीन, क्योंकि कंप्यूटर का ज़माना है और उस दौरान स्कूल वैसे तो है नहीं, तो वो कंप्यूटर स्क्रीन पर देखते हैं बहुत सारी पुस्तकों के बारे में। तो आपका सी उत्तर है। प्रश्न नंबर तेईस देखिए।
Where was Margie school? Margie का स्कूल कहाँ था? इन ए विलेज, गांव के अंदर, इन ए सिटी आउटस्किट्स, सिटीज के बाहर, इन हर ओन हाउस, अपने घर में, in the room in her house where a computer was setup, अपने ही कमरे के अंदर, घर में अंदर, यानी अपने घर के कमरे के अंदर जहाँ पर कंप्यूटर सेट था। तो यहाँ कंप्यूटर होता है वहीं स्कूल होता है, तो आपका उत्तर हो गया डी। तेईस का। आगे बढ़ते हैं बच्चों प्रश्न नंबर चौबीस की तरफ। यदि ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लाइक जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न नंबर चौबीस, who was teaching the students in the modern era. Modern era, era होता है युग, मॉडर्न आधुनिक, आधुनिक युग में अध्यापकों बच्चों को कौन पढ़ाता है? ए टीचर, पेरेंट्स, कंप्यूटर या ए मैकेनिकल रोबोट टीचर। तो आपका उत्तर है D, a mechanical robot teacher पढ़ाता है, यांत्रिक रोबोट टीचर इनको पढ़ाता है। Question number twenty five, where did Tommy find the book? Tommy ने पुस्तक कहाँ ढूंढी, इन या कहाँ मिली उसको? In a public library, in a library, in his house, on the road side. तो वो मिली थी उसको अपने घर के अंदर, इन हिज हाउस। तो सी आपका उत्तर हो गया, यानी प्रश्न नंबर पच्चीस का उत्तर है सी। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस, छब्बीस नंबर प्रश्न क्या करें, how old is Tommy? Tommy की उम्र कितनी थी? Ten years old, thirteen years, यानी दस वर्ष का था, तेरह वर्ष का, पंद्रह वर्ष का, बारह वर्ष का, तो वो था तेरह ईयर्स ओल्ड, यानी तेरह वर्ष का था। तो उत्तर क्या हो गया आपका बी, टॉमी की ये उम्र थी। अब देखिए प्रश्न नंबर सत्ताईस की बात करते हैं। Who is the author of the lesson? इस पाठ का ऑथर, लेखक कौन है? Charles Dickens, Isaac Asimov, Milton या नन, इनमें से कोई नहीं। तो आपका उत्तर है बी, इसाक असिमोव। प्रश्न नंबर अट्ठाईस देखिए, how old is Margie? Margie की उम्र कितनी थी? दस साल, ग्यारह साल, बारह साल, तेरह साल। तो मार्गी ग्यारह साल की थी, तो आपका उत्तर हो गया बी अट्ठाईस का। प्रश्न नंबर उनतीस देखिए, प्रश्न नंबर उनतीस में क्या कहा गया है, what is the, what is a debate? Debate क्या है? A contest to show ability in argument between two peoples, contest to fight, contest to prove better या नन। तो बिल्कुल आपका ए उत्तर है, एक कॉन्टेस्ट जो शो दिखाता है एबिलिटी, योग्यता, आर्ग्यूमेंट, बहस की, बिटवीन टू पीपल, दो लोगों के बीच में, उसी का नाम डिबेट यानी वाद विवाद होता है, वाद विवाद प्रतियोगिता अपने कह सकते हो। तो आपका ए उत्तर है, आपका उत्तर क्या है उनतीस का ए है। अब देखो ये आपका प्रश्न नंबर तीस
तो आवे ही है तो तो ना तो बढ़िया कर रही है पेपर तो बड़ो आवे ही है।
कि question thirty, what is virtual reality? Heavenly world, imaginary world, reality created by computer software या नन। तो यहाँ पर आपका उत्तर व्हाट इज वर्चुअल रियलिटी, तो वर्चुअल रियलिटी कुछ भी नहीं है यहाँ पर, तो आपका डी हो जाएगा, नन उत्तर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, वीडियो को आपने अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा ऐसी वीडियो की सूचना के लिए बेल आइकन क्लिक करें। और आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे टेलीग्राम का चैन टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, इंस्टाग्राम का, फेसबुक पेज का, व्हाट्सएप ग्रुप का, ट्विटर का। आप वहां जाकर उनको क्लिक करके हमारी सोशल साइट से जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको विभिन्न प्रकार के एजुकेशन से संबंधित सूचनाएं मिल जाती है। और इस वीडियो को आप अन्य साथियों के साथ भी शेयर करना। अगले क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।